तो दोस्तों यूट्यूब की नई अपडेट आ गई है और जो नई अपडेट है मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ तो अगर आप कोई अपडेट जान नहीं है तो सबसे पहले आप जान लोगे लिए जिनका जो चैनल मॉनिटाइज है लग जो हम जैसे क्रिटर्स है उनके लिए यूट्यूब ने एक नई अपडेट लाई है मॉनिटाइजेशन के लिए ताकि थोड़ा उनको हेल्प हो सके ताकि उनकी थोड़ी अर्निंग अगर बढ़ सके तो यार अब मैं आपको बताता हूँ है क्या यह है क्या वह बताता हूँ आपको तो यार अपडेट बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो यार जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो बैल आइकन को भी प्रेस तर लेना कि मैं हर रोज एक ऐसी नई वीडिय और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो मैं हूँ आपके साथ दक्ष चलते हम वीडियो में आगे तो दोस्तो ये जो अप्डेट आई है ये यूटियूब की बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है अगर आपको यूटियूब को चैनल मौनेटाइज हो चुका है आप अपडेट बताता हूँ क्या अप्डेट आई है अब ये जो पहले जब यूटियूब पर अगर हम 10 मिट से से ज्यादा एड लगा सकते थे तो यार अब जो यूट्यूब ने थोड़ा यूट्यूबर्स की अर्णिंग को बढ़ाने के लिए यूट्यूब नहीं पॉलिशी मतलब नहीं अपडेट निकाली है अब क्या है क्या है अगर आपकी वीडियो जदस मिल फ़्यूबर है थी तब यहां पहले एक से ज्यादा है ठीह किने इक से नहीं. इन अड्स होता है थे मिद रॉल एड्स तो दोस्तों अगर आपकी वीडियो जादा एक जादा की है और आपका जो चैनल हो ओ गौनेडाइज है तो आपकी जो वीडियो जादा है उस पर दो अपर यह मिद रॉल आड लग सकती है अब पहले क्या होता था कि ये जो YouTube की ज़स्सेव जयादा वीडियो थे इस पर लगा सकते थे but अब 27 जुलाई के बाद मनला आने वाली 27 जुलाई के बाद से ये जो मिड रोल ये जो मिड रोल एड्स जो हम 10 मिनिट से जादे की वीडियो पर लगाते थे अब हम 8 मिनिट की वीडियो पर भी लगा पाएंगे तो इससे क्या फायदा होने वाले यूट्यूबर्स को यह भी बताता हूं मैं आपको यह जो यूट्यूबर्स की अर्णिंग थी वह ना यह इन ही वीडियो से आती थे अब क्या होगा कि इनकी जो 8 मिनिट से जादे की जो वीडियो होंगी इन पर भी मिट्रोल एट्स लगा पाएंगे और जिनके वज़े से इनकी अर्णिंग है ना काफी बढ़ जाएगी अगर आपका चैनल में मौनिटाइज है तो इस अब्डेट को जरूर ध्यान से सुन लेना क्योंकि इस से हो सकता है इस अब्डेट के बाद आप लोग की अर्णिंग हो डबल हो जाए ट्रिबल हो जाए क्योंकि mostly YouTubers के चैनल पर आठ मिनट या दस मिनट के बीच में एक एवरेज वो होती है जो आठ मिनट के दस मिनट की वीडियो उस चैनल पर आराम से मिल जाए तो दोस्तो स्क्रीन पर आने के बाद हमें सबसे पहले अपना कोई भी ब्राउजर खोल लेना है उसके बाद हमें नया टाब ओपन करके वहां पर सर्च करना है Creator Studio मैं सर्च कर लेता हूं उसके बाद सेट नमबर पर गूगल की ऑफिशल वेबosit आईगी हमें उसे पर एक कलिक कर लेना है उसके बाद यहां पर हमारे सारे एंडिक्स खुलजाहेंगे पूरे चैनुल के टीक्स गूगल की यहाँ पर आ जाएगी उसके बाद हमें अपने monetization page पे जाना है अभी मेरा चैनल दोस्तों monetize नहीं है तो मेरे पास ओप्षन नहीं आ रहा फिर भी पर मैं आपको अभी दिखाता हूं आगे कि आपका कैसा इंटरफेस आएगा दोस्तों जब आप अपना Chrome खोलोगे और उसमें चैनल के analytics के monetization उसमें जाओगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा उस पर जाके आपको उस पर first option पर click कर देना है और वहां पर उसे save कर देना है इससे क्या होगा YouTube जो है ना आपकी वीडियो मतलब जितनी भी आपकी चैनल पर वीडियो आट मिर्ट से जादा की होंगी उस पर आपकी जो ads वगएर है वो automatically लग जाएंगी दोस्तों मैंने आपको YouTube की जो latest अभी जो update आई थी उसके बारे में मैंने आपको बता दिया और उसका process भी बता दिया कि कैसे आप उसे enable कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने सर्फ इतना ही आपको पताया अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से चाहिए मैं चैनल सब्सक्राइब करिए एक लाइक जरू करना वीडियो को फिर मिलेगे ऐसी एक और नई वीडियो में